फिर उसा बाद में जग़ जग़ चोराओं पर होली रखी गई है जो कि दो तारिक को सोबा जलाई जाएगी इससे पहले इस होली की महिलाओं ने पूजा अर्चना की बताया जाता है कि होली की पूजा करने से बहुत सारे लाब मिलते हैं और होली जलने के बाद जो राख उसकी निकलती है वह भी बहुत शोब होती है जिसे शरील पर भी लगाया जाता है औलिका दहन से पहले वोली रक कर इसकी पुजा अर्जगा की जाती है ये परमपरा सदियों से चलिया रही है मानटाओं के अनुसार पुजान करने के लिए गोबड से बनी होलिका और प्रहणाद की प्रतिवतातमत प्तमाय बनाई जाती है यह पूजा, माला, रोरी, गंत, पुष्ट, नारिय, वह पांच और साथ तरह के अनाच तथा गेउं की पसलों की बालियों और साथ में एक लोटा जल रखकर विदी विदान के होलिका की पूजा पीजाती है पुराणों के हिताब से यह पूजा करने से जर्मों सुख शांती आती है और मनकामनाय भी पूड होती है रोजबाद से दिव्यांसु को स्वेश की रिपोर्ट पुराणों के दिव्यांसादीन को स्वेश पूजाती है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो में रंगों में रंगों मिल जाते हैं होली के दिन दिल खिल जाते हैं हम फिरोजाबाद में रहने वारे समस्त नागरिकों पार्शदों को नगर निकम परिवार के तरफ से होली की ध्रड़ सुप्तामना या होली उनके लिए पुलास आसाइं लेकर आएं या हम मारी तरफ से उनके लिए आकांचा कर दो